पूर ऊंच स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं एक सिरिएस इस इसे इसलग इंडीयन फूऩट्वॉल फैन के लिए हैं, एलोंग वींद महोंस वागान फूट्वॉल फैन के लिए हैं. इंडीयन फूट्वॉल नियस वीडियो को पूर्य देखना है। इसमें ऐसी चीज बात कर सकते हैं और इसी चीज बात करने वाले हैं जिससे इंडियन फुटबॉल इस गोईंग डाउन फुटबॉल के लिए इस वीडियो को भी देखना चाहिए और आपके लिए ज्यादा इंटरेस्ट होगा क्योंगे यह रिलेटेड है मोहन बागान जिसक कर सकते हैं सब्सक्राइब यह राइट प्रॉफेसर कलिंग दिकत यह हो रही है कि मोहन बागान जो है उनका मैच है हेक्टर एपसी के साथ और हेक्टर एपसी जो है इसरायल में है इरान में जो है अभी सिट्विशन बहुत अच्छा नहीं है और वहां पे खेलना दिकत है और वागरा सिट्विशन है और उनकी बहुत जदा आप लोग न्यूज मेडिया में देख सकते हैं आप सच्चा है नहीं है न्यूज मेडिया को पता है अपने को पता है नहीं क्या हुआ यह सी कि बेंगलूर एपसी मैच से पहले मोहन बागान के जो प्लेयर्स है उन्होंन किया हम लोग जाएंगे नहीं है ठीक है न और इसके ऊपर जो है न मोहन बागान ने बात किया अपने प्लेयर से और यह टिपणी हुआ कि हम लोग मतलब रेड़ी टू प्लेय वीजा इसू सॉटेड हो गया था वीजा का कोई दिक्कत नहीं था एक दो मतलब 90% हो गये थे वीजा इसे दो चार है जो इनका इसू नहीं पास हो रहा था वड़ोंसे कोई यह नहीं थे एक गया की प्लेयर थे बाएक की नोर्मल थे और उसे आप जा के खेल सकते हैं कोई मोhan वागन के management में AFC को बोला कि आप ना इसको कर दो उन्होंने वह भी एक करेंगे उन्होंने अपना opinion दिया उस पर राजी नहीं हुई तो दिक्कत इया हो गई कि भाई कहीं पर भी दिक्कत ये हो गई कि कहीं पे भी जो है उनका kyलेक्शन आपकलने ही जाने के लिए तो इसे क्या हो रही है कि ऊजि aí action on this scenario अब वो क्या होगा इसमें दो चीज होते हैं rule book बोल रहा है मैं नहीं बोल रहा हूँ इसमें इपन बागान नहीं जा रही है तो यहाँ पर हो सकता है कि 10,000 डॉलर का fine 10,000 डॉलर मतलब 8,000 से 8,000 लग तक पकड़ के चलो यह एक fine होगा इसके इलिए तो confirm है 8,000 लाग तो confirm है आपका fine ठीक है ना यह तो confirm है next इससे और क्या होगा तीन गोल की I think 3-0 का win ट्राक्टर अपसी को दिया जाएगा यह मुझे लग रहा है इसके इलाबा if AFC इस तीज को ठीक से महन बागान की जो argument है और महन बागान की जो point है इस पर वो agree ना करे के नहीं नहीं तुमारे वीजा तो हो गई थी क्यों player जाने के लिए रेजी नहीं है बहुत बड़े-बड़े player वहाँ पे खेल रहे हैं तुम ऐसे इसे इक बना रहे हो तो इससे serious offense लिया जाएगा इससे क्या होगा वो disqualify होगा competition से confirm मतलब मोहन बागान अभी disqualify हो जाएंगे मतलब इंडिया disqualify हो जाएगा ACL 2 में क्यों क्योंकि East Bengal अल्रेडी बाहर हो चुका है और अभी only मोहन बागान represent कर रहा है वो भी out हो जाएगा इसका यह मतलब है उनकी next 3-4 में जो ग्रूप स्टेज खेलने माले थे वो भी खेलने ही पाएंगे और they will be out from the competition मतलब जो planning थी ना के 100 करोर की team बनाएंगे हम ACL में खेलेंगे चिल्टू में और मेकलें जैसे बड़े-बड़े player को sign किया गया इभीन उन्होंने जो रीज को जो sign किये थे 8th player, 7th player यह सब जो है problem में पढ़ सकती है क्योंकि यह लोग डिस्क्वालिफाई हो जाएंगे मोहन बागान at the same time बेन भी हो सकती है for future competition because बाकी के जो भी ACL, ACL 2, ACL यह चलेंजर लीग यह सब के लिए जो है वो क्वालिफाई नहीं करेंगे बेन हो जाएंगे मोहन बागान can be banned from AFC जो की बहुत बड़ा जटका है गोएन का के लिए और मोहन बागान पैन के लिए because seal winner का chances बहुत जादा रहता है मोहन बागान का इफ वो लोग खेली नहीं पाएंगे इसके इलाबा इंडियन टीम की जो उनकी जो भी टीम है इंडिया के ISL की टीम वो भी साइध competition में participant ना कर पाएंगे क्योंगे उन लोग इंडिया को भी ban कर सकते है because ये मोहन बागान जो है मतलब मोहन बागान को रिप्रेंट नहीं कर रहा है वो इंडिया को रिप्रेंट कर रहा है इंडिया का slot है तो वो जाएंगे नहीं तो इंडिया के slot में भी impact हो साएगा और ये बहुत बड़ी concern है 8 से 9 लाग कोई दिक्कत नहीं है but disqualify from the competition in progress or exclusion for the future competition is gonna be a very big impact to the Indian football and मोहन बागान यह सब जो है अभी rules book बोल रहा है यह सच में होगा यह देखने लाएरेगा क्योंको official news is still to come जब आएगा मैं बताओंगा but आपका क्या राह है के मोहन बागान जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था let me in the count book that's for today जैहिंद